नमस्कार, Lead India News में आपका स्वागत है। मैं हूं डॉक्टर तरुणा एस गौड़। अब तक आपने ये सुना होगा और देखा होगा कि मीडिया या यूट्यूब मालिकों के ऊपर पुलिस एक्शन होता रहता है। उन्हें गलत कंटेंट या फिर आर्टिकल 19(1) ए यानी कि freedom of speech and expression के उल्लंघन के आरोप में गिरफ्तार किया जाता है या हिरासत में लिया जाता है। उन्हें इसके misuse के लिए हमेशा अरेस्ट किया जाता रहा है। लेकिन Tamil Nadu के एक यूट्यूबर ने पुलिस के खिलाफ ये मुकदमा दर्ज कर दिया और इतना ही नहीं, उन्होंने 1 करोड़ रुपए के मुआवजे की भी मांग की है। मामला काफी रोचक है। असल में रेड पिक्स 24x7 नाम के एक यूट्यूब चैनल के मालिक फेलिक्स जेराल्ड को Tamil Nadu police ने अरेस्ट किया था। उन पर आरोप था कि एक इंटरव्यू के दौरान उनके गेस्ट ने महिला पुलिस के ऊपर आपत्तिजनक टिप्पणियां की थी। यूट्यूबर फेलिक्स जेराल्ड ने 30 अप्रैल को अपने चैनल के लिए आलोचक और पत्रकार सुवक्कू शंकर का इंटरव्यू किया था। इसी इंटरव्यू में सुवक्कू शंकर ने महिला पुलिस कर्मियों के खिलाफ कुछ ऐसी टिप्पणी की जिससे कि Tamil Nadu police और सरकार नाराज हो गई। इसके बाद Tamil Nadu police ने सुवक्कू शंकर पर गुंडा एक्ट लगाकर उन्हें गिरफ्तार किया और यूट्यूब चैनल को भी एफआईआर में एक आरोपी पार्टी बनाया। इसके बाद से फेलिक्स जेराल्ड ने जमानत याचिका डाली जिसे कि खारिज कर दिया गया। लेकिन बाद में उन्होंने एक और अपील की मद्रास हाई कोर्ट में, जिसकी सुनवाई जस्टिस टीवी तमिल सेल्वी ने की। सुनवाई के दौरान Tamil Nadu police के वकील ने Tamil Nadu police का पक्ष रखते हुए कहा कि फेलिक्स ने पहले लिखित रूप में इस तरह के विवादास्पद बयान न देने का वादा किया था, लेकिन उन्होंने अपना वादा नहीं निभाया। इस पर जेराल्ड के वकील ने कहा कि अब उनके मुवक्किल यानी कि उनके क्लाइंट को मालूम है कि इस तरीके के भाषण के क्या परिणाम होते हैं, अब उन्हें पूरी जानकारी है और उन्होंने आश्वासन दिया कि वो इस तरीके का व्यवहार अब दोबारा नहीं दोहराएंगे। दोनों पक्षों की सुनवाई के बाद इस बार कोर्ट ने यूट्यूबर फेलिक्स को जमानत दे दी, लेकिन उस पर कड़ी शर्तें भी लगाईं। कोर्ट ने कहा कि फेलिक्स जेराल्ड को अपना यूट्यूब चैनल बंद करना पड़ेगा और साथ ही उन्हें हलफनामा यानी कि एफिडेविट भी देना होगा कि वो अब भविष्य में इस तरीके के इंटरव्यू नहीं करेंगे, इस तरीके के विवादास्पद इंटरव्यू में शामिल नहीं होंगे। इसके बाद चैनल के मालिक ने अपनी नाराजगी जताई। चैनल के महाप्रबंधक जेन फेलिक्स ने सवाल किया कि सुवक्कू मीडिया को क्यों टारगेट किया गया। ये वीडियो 30 अप्रैल को प्रसारित हुआ था और आपत्तिजनक टिप्पणियां साक्षात्कार देने वाले उस व्यक्ति की निजी राय थी, इसके लिए चैनल को टारगेट नहीं किया जाना चाहिए। इसके बाद उनके चैनल ने महिला पुलिस कर्मियों से माफी भी मांग ली थी, क्योंकि इस साक्षात्कार में हुई टिप्पणियों से उनको तकलीफ हुई थी, निराशा हुई थी। इस पर चैनल के महाप्रबंधक ने एक बात और कही। उन्होंने कहा कि जब जेराल्ड दिल्ली में थे तब उन्हें कुछ अज्ञात लोगों ने जबरन उठा लिया और बाद में पता चला कि वो लोग Tamil Nadu police के थे।
उन्हें ना तो एफआईआर की कॉपी दी गई और ना ही गिरफ्तारी के आधार की जानकारी दी गई। पुलिस ने जेराल्ड के परिवार को भी इस एक्शन की सूचना नहीं दी। आमतौर पर जब पुलिस किसी को अरेस्ट करती है तो उसको 24 घंटे के बाद कोर्ट में प्रोड्यूस करना ज़रूरी होता है और उसके वकील या फिर परिजन को जानकारी देना ज़रूरी होता है। लेकिन इस केस में छियासठ घंटे के बाद 13 मई को त्रिची की एक अदालत में उनको पेश किया गया। इसके बाद उन्हें मद्रास हाई कोर्ट ने जब मामला सुना तो 31 जुलाई को जमानत दी, लेकिन चैनल बंद करने की शर्त पर। इसके बाद जेराल्ड ने दिल्ली हाई कोर्ट में Tamil Nadu police के खिलाफ मानव अधिकार उल्लंघन का आरोप लगाते हुए मुकदमा कर दिया और इसके बाद 1 करोड़ मुआवजे की मांग की। इस मामले में अगली सुनवाई अब 16 दिसंबर को होनी है।
इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। हमारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें।